हेलो स्टूडेंट्स, हमारे इस प्रोग्राम के एपिसोड 10 में आपका स्वागत है। आज का एपिसोड आपके पीटी 2019 का बहुत इंपॉर्टेंट एपिसोड है, क्योंकि इस एपिसोड में हम बात करने जा रहे हैं फिस्कल डेफिसिट, फिर राजकोषीय घाटा, राजकोषीय घाटा का वित्तीयन यानी फाइनेंसिंग जैसा कि इंटरिम बजट में कहा गया है, फिर हम इंटेक्स की बात करेंगे, फिर उसके बाद में हाइब्रिड एन्युटी मॉडल की भी बात करेंगे, और हाइब्रिड एन्युटी मॉडल के बाद हम लोग एनबीएफसी का ए टू जेड, यानी यहाँ से अगर एनबीएफसी का कोई सवाल पूछा जाता है एग्जाम में तो आप समझिए कि वो आपको इस एपिसोड से ही मिलेंगे। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट एपिसोड है, आप प्लीज़ कंसंट्रेट होकर के इस एपिसोड को एंजॉय कीजिए, ठीक है। बर्डन नहीं लेना है, एंजॉय करना है, जैसा कि आप हर क्लास में करते हैं, हर एपिसोड में करते हैं, ठीक है। शुरू करते हैं पहले राजकोषीय घाटा। राजकोषीय घाटे की अगर हम बात करते हैं तो हम देखते हैं कि अगर आ, सरकार का अगर कुल खर्च, जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने बजट के बारे में बात किया था, सरकार का कुल खर्च अगर सौ रुपया है मान लीजिए, ठीक है ना, और सरकार की कुल प्राप्ति मान लीजिए अस्सी रुपये है, तो इसका मतलब क्या, बीस रुपया जो है वो आपका एक्स्ट्रा खर्च है सरकार का, अतिरिक्त खर्च है, ठीक है, क्योंकि प्राप्ति तो अस्सी रुपये का ही हो रहा है, तो बीस रुपया जो अतिरिक्त खर्च है, उस अतिरिक्त खर्च के लिए सरकार जो ऋण लेती है, ठीक है, उसे क्या कहा जाता है, एक तरह से राजकोषीय घाटा। यानी कुल खर्च सौ रुपया, अस्सी रुपया प्राप्ति, सिंपल सा हिसाब है, बीस रुपया क्या हुआ, घाटा हुआ, जिसके लिए सरकार ऋण लेती है, इसी को कहा जाता है राजकोषीय घाटा, ठीक है। अब राजकोषीय घाटा में ये जो बीस रुपए है ये सरकारी ऋण के रूप में होता है, क्योंकि सरकार इसको ऋण के रूप में लेती है। अब सरकार ऋण के रूप में लेती है तो याद कीजिए सरकारी ऋण, सरकारी उधारी किसमें आता है, पूंजीगत प्राप्ति में, जो हम लोग अपने अपने पिछले एपिसोड में पढ़ा भी हमने, पूंजीगत प्राप्ति का हिस्सा है। तो इसको कहीं ना कहीं पूंजीगत प्राप्ति में दोबारा कैलकुलेशन ना हो जाए, दूसरी बार गणना ना हो जाए, इसीलिए हम लोग पूंजीगत प्राप्ति से राजकोषीय घाटा का की गणना करने के लिए पूंजीगत घाटे, पूंजीगत प्राप्ति से इसको हम क्या करते हैं, हटा देते हैं या माइनस करते हैं, ठीक है। तो तभी तो पता लगेगा, अगर सौ रुपया में आप अस्सी रुपया मान लीजिए प्राप्ति है, अब इस प्राप्ति में आपने उधार को अगर छोड़ दिया यहाँ बीस रुपया, तो आपका सौ माइनस सौ तो जीरो हो जाएगा, जो बजटी घाटे के रूप में दिखा जाता पहले होता था। लेकिन यहाँ पर चूंकि आपको राजकोषीय घाटा अपना दिखाना है तो राजकोषीय घाटा आपका बीस रुपया, इसीलिए आप पूंजीगत प्राप्ति से इसको माइनस करते हैं। अब राजकोषीय घाटा का आ, देखा जाए तो सकारात्मक और नकारात्मक दोनों प्रभाव पड़ता है, ठीक है। कैसे? पहला तो ये देखिए कि राजकोषीय घाटा है कितना। अभी हम जीडीपी का बात करते हैं तो जीडीपी के प्रतिशत के रूप में तीन दशमलव चार प्रतिशत है, और पिछले पाँच सालों में अगर हम बात करते हैं दो हज़ार चौदह पंद्रह में फोर पॉइंट वन परसेंट था, फिर पंद्रह सोलह में थ्री पॉइंट नाइन परसेंट हुआ, घटा। फिर उसके बाद में सोलह सत्रह में घट करके तीन दशमलव पाँच प्रतिशत हुआ जीडीपी का, थ्री पॉइंट फाइव, और फिर सत्रह अठारह में फिर घट करके थ्री पॉइंट फाइव परसेंट हुआ। अगर हम देखते हैं कि राजकोषीय घाटा को, तो वर्तमान में उन्नीस बीस की अगर इंटरिम बजट की बात करें तो हमने देखा जीडीपी के 3.4 परसेंट में आया। तो अगर हम पिछले सालों में देखते हैं, पाँच वर्षों में, तो हम देखते हैं कि राजकोषीय घाटे में लगातार कमी आई है। जैसे अठारह उन्नीस में 3.4 है, सत्रह अठारह में हम देखे थे कि 3.5 परसेंट था, सोलह सत्रह में भी 3.5 परसेंट ही था, पंद्रह सोलह में 3.9 परसेंट था और चौदह पंद्रह में ये थ्री फोर पॉइंट वन परसेंट था। तो कहीं ना कहीं हम देख रहे हैं कि राजकोषीय घाटे में कमी देखते हुए हम देखें, एक साल बराबर था लेकिन उसका मतलब आप कमी ही मानिए। अब सबसे बड़ी बात है, अगर राजकोषीय घाटे का मतलब है कि सरकार उधार ले रही है, जनता से उधार ले रही है बॉन्ड के रूप में, तो आप देखिए कि जनता से उधार लेने पर सरकार सरकारी प्रतिभूति जारी करती है। अब सरकारी प्रतिभूति सरकार जारी करेगी तो जनता ज्यादातर किसमें निवेश करती है? सरकारी प्रतिभूति में निवेश करेगी। इससे क्या होगा, सारा का सारा धन कहाँ जाएगा, ज्यादा से ज्यादा निवेश कहाँ जाएगा, सरकार की तरफ जाएगा। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग क्राउडिंग आउट की स्थिति कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? क्राउडिंग आउट की स्थिति भी कहते हैं। ठीक है, क्राउडिंग आउट की स्थिति भी कहते हैं, जहाँ पर निजी प्रतिभूति, जब निजी कंपनी डिबेंचर अपना लॉन्च करते हैं मार्केट में कि भैया अब उनको पूंजी जुटाना है, तो उनके लिए धन कहाँ रह जाता है, निवेश कहाँ रह जाता है? अगर सरकारी प्रतिभूति में लोग ज़्यादा से ज़्यादा निवेश कर देते हैं, ठीक है, इसलिए उनको अपना ब्याज दर भी बढ़ाना पड़ता है, तभी लोग फिर दो पैसा बचा हुआ जिनके पास है वो लोग निवेश करते हैं। फिर सबसे बड़ी बात है कि जब सरकार उधार लेती है तो उधार लेना तो देखिए कोई अच्छा बात नहीं है। आप भी उधार लेते हैं अगर अपने फ्रेंड से, फ्रेंड का उधार तो अलग बात है कि आप चुकाते नहीं हैं, लेकिन आपने किसी से उधार लिया तो आपको उस पर ब्याज तो देना पड़ता है, सबसे बड़ी बात है। अब मान लीजिए गवर्नमेंट ने उधार लिया, गवर्नमेंट ने उस पर ब्याज दिया, ठीक है, अब ब्याज दिया तो उस ब्याज को ले माने चुकाने के लिए गवर्नमेंट को फिर से क्या लेना पड़ता है, उधार लेना पड़ता है। तो एक तरह से देखा जाए गवर्नमेंट उधार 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 उधार, ये उधार उधार के क्या करती है, जाल में फंस जाती है, जिसको कहा जाता है डेट ट्रैप। ठीक है, लेकिन जहाँ ये नुकसान करता है वहाँ कहीं ना कहीं राजकोषीय घाटा फायदा भी तो करता है, क्योंकि जब सरकार उधार लेती है तो पैसा जो है वो सरकार क्या करती है, आरबीआई से हो या जनता से हो, वो वापस जनता के लिए तो सरकारी योजनाओं में तो खर्च करती है, जिससे बाजार में तरलता बढ़ती है, मांग बढ़ती है, और मांग बढ़ती है, क्रय शक्ति क्षमता बढ़ती है, तो उत्पादक वर्ग उत्पादन ज्यादा करने लगता है, जिससे रोजगार बढ़ता है। तो इसका सकारात्मक और नकारात्मक दोनों ही प्रभाव राजकोषीय घाटे का हम देख सकते हैं। आइए चलिए राजकोषीय घाटे को हम लोग एक के बाद एक करके स्लाइड में पढ़ते भी हैं। राजकोषीय घाटा, पहले तो उसका आ, सूत्र जान लीजिए कि अगर एग्जाम में पूछा जाए चार पांच तरह से सूत्र तो आपको याद हो। राजकोषीय घाटा जब सरकार का कुल खर्च उसके कुल प्राप्ति से ज्यादा हो, ठीक है, जैसा कि हमने देखा सौ में अस्सी घटाएँ तो क्या हुआ, बीस रुपया है, खर्च ज्यादा था तभी। राजकोषीय घाटे का मतलब है कुल खर्च, और कुल खर्च में कुल प्राप्ति को माइनस कर रहे हैं, लेकिन किसको छोड़कर, सरकारी उधारी को छोड़कर। बताया था, क्योंकि सरकारी उधारी का डबल कैलकुलेशन ये ऑलरेडी पूंजीगत प्राप्ति में, कैपिटल रिसीट्स में इंक्लूड होता है। अब इसको मैंने और तोड़ दिया, जैसे कुल खर्च को मैंने राजस्व और पूंजीगत खर्च इसमें तोड़ दिया, सरकारी उधारी तो है ही हमारा, कुल प्राप्ति में से मैंने क्या किया है, सरकारी उधारी को माइनस करके दिखाया। माने एक तरह से देखा जाए पहले वाले का ही आप देखिए दूसरा वाला आ, जो है वहीं से दूसरा फार्मूला डिराइव हुआ है, ठीक है। थर्ड फार्मूला देखें तो भी वो पहले वाले से ही डिराइव हुआ है या दूसरे वाले से डिराइव हुआ है, जहाँ मैंने कुल खर्च ले लिया है माइनस। अब देखिए पूंजीगत प्राप्ति माने राजस्व प्राप्ति को तो हमने जोड़ा है, रेवेन्यू रिसीट को तो जोड़ा है, लेकिन पूंजीगत प्राप्ति के सारे मदों को हमने ले लिया, किसको छोड़कर, सरकारी उधार को छोड़कर, विनिवेश को ले लिया, डिसइन्वेस्टमेंट, सरकार की लघु बचत योजना, small saving scheme of the government, और दिए गए ऋण की वापसी यानी लोन रीपेमेंट को, उसको भी हमने ले लिया, जोड़ दिया और उसको राजस्व प्राप्ति से जोड़ा है और कुल खर्च से माइनस करेंगे तब भी वो राजकोषीय घाटे का ही फॉर्मूला है। फिर राजकोषीय घाटे का मतलब बजटी घाटा प्लस सरकारी देयता। हम लोग जानते हैं पहले भी बजटी घाटे में कि बजटी घाटा सरकार का शून्य होता था, क्योंकि सरकार एडहॉक ट्रेजरी बिल, किसका सहारा लेती थी, एडहॉक ट्रेजरी बिल, जिसको बाद में सुखमय चक्रवर्ती के सिफारिश पर बंद कर दिया गया, ठीक है, क्योंकि ये बाजार में तरलता बढ़ाता है, मुद्रास्फीति से का खतरा हो सकता है इससे, तो इसीलिए सरकार ने इसको खत्म करके, समाप्त करके वेज एंड मीन्स एडवांस को शुरू किया है। अब पहले जीरो क्यों होता था? क्योंकि सरकार का खर्च होता था सौ, अस्सी रुपया सरकार की प्राप्ति, बीस रुपया एडहॉक ट्रेजरी बिल जिसके द्वारा सरकार आरबीआई से उधार लेते, ले लेती थी। तो यहाँ पर क्या होगा, क्योंकि बजटी घाटा शून्य आता है, ठीक है, शून्य, अब इसमें हमारा घाटा कितना है, बीस रुपया, जब हम बीस रुपया इसमें जोड़ देंगे तो वो राजकोषीय घाटा ही आएगा, ठीक है। अब राजकोषीय घाटा, अब सकल प्राथमिक घाटे का एक फार्मूला याद कीजिए, क्या है सकल प्राथमिक घाटा, जिसमें राजकोषीय घाटे में हम लोग ब्याज भुगतान को माइनस करते हैं। याद कीजिए सकल प्राथमिक घाटा जो ग्रॉस प्राइमरी डेफिसिट, राजकोषीय घाटा माइनस ब्याज का भुगतान। अब अगर ब्याज का भुगतान को हम इस तरफ लाते हैं, यहाँ से अगर हम आ, इसको राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड में लाते हैं तो याद रखिएगा ये तो आपको पता ही है माइनस प्लस हो जाता है। तो राजकोषीय घाटे का एक फॉर्मूला और क्या हो गया, सकल प्राथमिक घाटा प्लस ब्याज का भुगतान। तो ये है राजकोषीय घाटे का फॉर्मूला जो आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। एक राजकोषीय घाटा इज इक्वल टू कुल खर्च माइनस कुल प्राप्ति सरकारी उधारी को छोड़कर, और ये याद रखिएगा फोर्थ नंबर सर, राजकोषीय घाटा बजटी घाटा प्लस सरकारी देयता, और राजकोषीय घाटा बराबर सकल प्राथमिक घाटा प्लस ब्याज का भुगतान, जो कि इस फार्मूला से हमने इसको डिराइव किया है। राजकोषीय घाटा को अगर हम पिछले पाँच वर्षों में देखते हैं, ठीक है, तो क्या देख रहे हैं हम लोग, आ, ये आ, जो है अठारह उन्नीस में अगर हम देख रहे हैं तो एक तरह से देखा जाए क्या देख रहे हैं हम लोग? 3.4 परसेंट, क्योंकि 19-20 के बजट में हम लोग 18-19 के जो आंकड़े, एक्चुअल आंकड़े उसी को लेते हैं 3.4 परसेंट, सत्रह अठारह थ्री पॉइंट फाइव, फिर सोलह सत्रह थ्री पॉइंट फाइव, पंद्रह सोलह थ्री पॉइंट नाइन और चौदह पंद्रह में फोर पॉइंट वन। जैसा कि मैंने कहा था कि चौदह पंद्रह से लेकर अठारह उन्नीस में लगातार राजकोषीय घाटे में क्या देखने को मिला है? कमी देखने को मिला है, ठीक है। क्योंकि 19-20 में हम लोग क्या लेते हैं, जो रियल डेटा लेंगे वो तो 18-19 का ही, 18-19 का हम लोग क्या लेंगे, जो पिछले साल का होगा वो हम लोग रियल डेटा लेंगे, इस साल का हम लोग प्रोविजनल डेटा लेंगे और आगामी वर्ष का क्या लेते हैं, अनुमानित आंकड़ा लेते हैं, ठीक है। तो एक तरह से हमने देखा कि राजकोषीय घाटे में हमारा मेन मकसद यहाँ पर इसको याद नहीं करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, आपका इंपॉर्टेंट इसको एनालिसिस करना है कि राजकोषीय घाटे में लगातार गिरावट देखने को मिली है। जरा एक प्रश्न सॉल्व करते हैं। राजकोषीय घाटे के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, यह बाजार में क्राउडिंग आउट की स्थिति उत्पन्न करता है। कथन दो, यह ऋणजाल की स्थिति को भी उत्पन्न कर सकता है। कथन तीन, एनके सिंह समिति ने 2022-23 तक भारत के राजकोषीय घाटे को जीडीपी के 2.5 प्रतिशत तक लाने का सुझाव दिया है। अब पहला दो कथन तो मैंने समझा भी दिया था, तीसरा आपको नहीं बताया था क्योंकि एफआरबीएम अधिनियम अब आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि ये ऑलरेडी 2018 में पूछा जा चुका है। लेकिन एनके सिंह समिति जो एफआरबीएम में सुधार करने के लिए गठन किया गया था, एनके सिंह जो अभी पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष भी हैं, और इन्होंने सुझाव दिया था कि 2022-23 तक राजकोषीय घाटे को 2.5 प्रतिशत तक लाया जाए, राजस्व घाटे को 0.8 प्रतिशत तक लाया जाए और प्रभावी राजस्व घाटा इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट को समाप्त किया जाए, जीरो किया जाए और साथ ही साथ जो जीडीपी ऋण अनुपात है उसको कम करके 60 प्रतिशत तक लाया जाए, ठीक है। तो ये उनका ही सुझाव था, इसलिए ये भी सही है, ठीक है। पहला वाला और दूसरा वाला तो हमने समझा है कि ये दोनों सही है, तो आंसर क्या होगा, एक, दो और तीन, है ना। अरे वाह, पकड़ लिया क्योंकि मैंने असत्य पूछा है, तो इनमें से कोई नहीं। क्या बात है, वेरी गुड। अब 19-20 के जो इंटरिम बजट में अगर आप लोग ध्यान दें तो वहां क्या इंपॉर्टेंट है, दो चीजें इंपॉर्टेंट है। एक तो इस एपिसोड में मैं कवर कर रहा हूं और नेक्स्ट वाला मैं अभी बताऊंगा नहीं, सस्पेंस है, लेकिन उसको नेक्स्ट एपिसोड में मैं उसको कवर करने वाला हूं, जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात है। यहां पर राजकोषीय घाटा के वित्त पोषण के स्रोत जो पीआईबी के स्रोत से मैंने लिया है और बजट इंटरिम बजट 2019-20 में भी कहा गया है कि वो क्या-क्या स्रोत है, याद रखिएगा। सबसे बड़ा स्रोत तो बाजार उधार, जो उधार ले रही है सरकार, ठीक है ना, सरकारी उधार। उसके अलावा भी याद रखिएगा राज्य भविष्य निधियां, विदेशी ऋण, अल्प बचत, बच, बचतों के बदले प्रतिभूतियां, फिर अन्य प्राप्तियों में आंतरिक ऋण एवं लोकलेखा और नगद शेष में आहरण द्वारा कमी। ये याद रखिएगा, ये राजकोषीय घाटा के वित्त पोषण के स्रोत माने जाते हैं एज पर जो बजट में दिया गया है इंटरिम बजट में, तो आप इसको याद रखिएगा। ये स्रोतों के नाम थोड़ा सा आप कंठस्थ याद रख लीजिए, मुंह में एकदम आपके होना चाहिए ताकि वहां पर अगर ऐसा पूछा भी जाता है तो आपको पता हो। चलिए इसके बाद हम लोग करंट में आ जाते हैं। स्टैटिक के बाद में इंस्टेक्स की बात करते हैं कि इंस्टेक्स क्या है। 31 जनवरी 2019 को डेट बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि जर्मनी, फ्रांस और इंग्लैंड ने ईरान के साथ, किसके साथ? ईरान के साथ एक अलग पेमेंट चैनल बनाने की घोषणा की है। और ये पेमेंट चैनल को क्या नाम दिया गया? इंस्टेक्स दिया गया, यानी instrument in support of trade exchanges. और इसको क्यों बनाया गया? क्योंकि इसका उद्देश्य ईरान पर लगे अमेरिकी प्रतिबंधों, जो अभी आप देख रहे थे, को दरकिनार करते हुए उसके साथ व्यापार जारी रखने के उद्देश्य से यह शुरू किया गया। क्या? इंस्टेक्स को। यानी इंस्टेक्स क्या है? Instrument in support of trade exchanges. और इसमें कौन-कौन से देश हैं? जर्मनी, फ्रांस, इंग्लैंड। और किसके साथ? ईरान के साथ। याद रहेगा क्या? जर्मनी, फ्रांस और इंग्लैंड, और किसके साथ? ईरान के साथ। Instrument in support of trade exchanges. इसका याद रखिएगा, इंस्टेक्स का मुख्यालय जो है वो फ्रांस की राजधानी पेरिस में बनाया जाएगा। और सबसे बड़ा बात है, जर्मनी के बैंकिंग एक्सपर्ट इसका प्रबंधन करेंगे और यूनाइटेड किंगडम की सुपरवाइजरी बोर्ड की अगुवाई करेगा। तो चलिए इससे संबंधित एक प्रश्न को हल करें। हाल ही में समाचार पत्रों की सुर्खियों में इंस्टेक्स शब्द चर्चा में रहा है। इससे संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, ध्यान से सुनिए। इसमें जर्मनी, भारत, फ्रांस और इंग्लैंड ने ईरान के साथ एक अलग पेमेंट चैनल बनाने की घोषणा की है। कथन दो, इंस्टेक्स का उद्देश्य अमेरिका और चीन के प्रतिबंधों को दरकिनार करके ईरान के साथ व्यापार जारी रखना है। कथन तीन, इंस्टेक्स का प्रबंधन फ्रांस करेगा जबकि इसकी सुपरवाइजरी बॉडी, बॉडी की अगुवाई या बोर्ड की अगुवाई यूनाइटेड किंगडम करेगा। उपर्युक्त में से कौन सा कथन, अब बताइए। ए एक दो और तीन, बी केवल दो, सी एक और दो, इनमें से कोई नहीं, डी हो गया। देखिए फिर वही गलती आप लोगों ने आंसर देते वक्त किया कि असत्य नहीं देख रहे हैं। और असत्य कथन अगर बात करते हैं तो पहला भी असत्य है और दूसरा भी असत्य है और तीसरा भी असत्य है, क्योंकि केवल अमेरिका और दूसरा यहाँ पर ठीक उल्टा दिया हुआ है। और यहाँ माने अपोजिट की इसका प्रबंधन कौन कर रहा है, इसका प्रबंधन यहाँ फ्रांस नहीं बल्कि इसका प्रबंधन अगर आपको याद हो तो इसका प्रबंधन जो है वो जर्मनी का, जर्मनी के बैंकिंग एक्सपर्ट, जबकि इसका मुख्यालय फ्रांस में होगा। और तीसरा भी कथन गलत है, तो इनमें से कोई भी नहीं। तो फिर असत्य कथन क्या होगा? असत्य पूछा और तीनों असत्य है, तो आपका आंसर क्या होगा? ए एक दो और तीन। हाइब्रिड एन्युटी मॉडल की अगर हम बात करते हैं, very important. Hybrid annuity model को समझने के लिए थोड़ा सा आप पहले समझिए कि पीपीपी मॉडल क्या है, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, सार्वजनिक निजी मॉडल।
अब सार्वजनिक निजी भागीदारी होता क्या है? सरकार, आप देख रहे हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर में सरकार दो तरह का खर्च करती है, एक तो राजस्व खर्च रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और दूसरा पूंजीगत खर्च, कैपिटल एक्सपेंडिचर। पूंजीगत खर्च, जैसा कि मैंने अपने पिछले एपिसोड में बताया कि जिससे सरकार देश में परिसंपत्तियों का निर्माण करती है। अब सोचिए, आधारभूत संरचना, इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण कर रही है, रोड बना रही है, हाईवेज बना रही है, तो ये क्या है? पूंजीगत खर्च है, कैपिटल एक्सपेंडिचर। अब अगर सरकार के कुल खर्च को हम देखते हैं तो सरकार का ज्यादा खर्च राजस्व खर्च, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में जाता है, यानी सरकार के पास कैपिटल एक्सपेंडिचर के लिए, पूंजीगत खर्च के लिए बहुत कम धन होता है। सरकार के पास धन भी ना के बराबर, निवेश के लिए पैसा ही नहीं होता इसमें। तो सरकार एक पीपीपी मॉडल लेकर आई जहां पर सार्वजनिक निजी भागीदारी के द्वारा, यानी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के द्वारा देश में परिसंपत्तियों का, हाईवेज का निर्माण किया जाएगा। अब पीपीपी मॉडल जो है, ये इसके कुछ मॉडल अलग-अलग हैं, थोड़ा समझिएगा। जैसे पहला नाम है बिल्ड ऑपरेट। अब बिल्ड ऑपरेट का मतलब क्या हो गया? बिल्ड ऑपरेट का मतलब हो गया कि यहां डिजाइनिंग का काम, प्रोजेक्ट की डिजाइनिंग का काम कौन करेगा? सरकार करेगी, सरकार की एजेंसी नहाई कर लेगा, national highway authority of India. लेकिन इसको बनाना, बिल्ड मतलब बनाना, और इसको बनाने के बाद क्या करा जाएगा? इसको ऑपरेट करने का, यानी इसको अपने पास रखकर इसमें टोल वसूल करके इसको मेंटेन करने का काम कौन कर रहा है? जब तक उसका वसूली नहीं हो जाता, लागत और प्रॉफिट नहीं हो जाता वसूली, तब तक वो निजी कंपनी अपने पास रखेगा। लगभग तीस साल का ये एक तरह का अनुबंध हो जाता है सरकार के साथ निजी कंपनियों का। जबकि डिजाइन बिल्ड ऑपरेट में क्या होता है? डिजाइन बिल्ड ऑपरेट में क्या होता है? डिजाइन बिल्ड ऑपरेट में देखा जाए तो आ, अच्छा, यहाँ डिजाइन बिल्ड ऑपरेट में हम क्या देख रहे हैं कि जो डिजाइनिंग का काम भी है वो किसके हाथ में चला जाता है? वो प्राइवेट कंपनियों के हाथ में। माने बिल्ड ऑपरेट तो रहता ही है, लेकिन अब डिजाइनिंग का काम भी सरकार की जगह, वो नहाई की जगह वो निजी कंपनियां के हाथ, निजी कंपनियों के हाथ में अगर चला जाए, ठीक है। फिर उसके बाद आता है BOT, BOT, build operate transfer. और ये जो है ये सबसे आ, समझ लीजिए फेमस मॉडल माना जाता है बिल्ड ऑपरेट ट्रांसफर। यहाँ क्या होता है, बिल्ड ऑपरेट और बिल्ड ऑपरेट ट्रांसफर दोनों में अंतर समझिएगा। बिल्ड ऑपरेट में सरकार क्या करती है, आ, बनवा करके उससे वापस ले सकती है, ठीक है, और वापस लेकर उसको पूरा का पूरा जो उसका आ, लागत आता है, जो उसका कॉस्ट आता है कंपनी का, वो उसको दे सकती है, ठीक है। एक तो ये तरीका। दूसरा बीओटी बॉर्डर बॉट मॉडल में बिल्ड ऑपरेट ट्रांसफर में आप बनाइए, निजी कंपनियों को बोलती है कि भैया आप बनाइए, ठीक है, जो भी सड़क उड़क बनाना, हाईवे बनाना, आप बनाना का काम कीजिए, उसके बाद आप उसको ऑपरेट भी कीजिए, आप उस पर शुल्क लगाइए और शुल्क उससे वसूलिए, टोल वसूलिए, ठीक है। और फिर तीस साल का जो हमारा एक अनुबंध हम बना लेते हैं, और फिर जब हो जाएगा तीस साल पूरा, तब वो जो परियोजना है, जो भी आपने आ, आ, परियोजना का निर्माण किया, आप उस परियोजना को सरकार को सौंप दीजिए, ठीक है। अब बीओटी जो बॉट मॉडल है ये बहुत फेमस मॉडल है भारत में, ये भी दो तरह से चलाया जा रहा है, एक एन्युटी मॉडल और दूसरा टॉल मॉडल। एन्युटी मॉडल में क्या होता है, सरकार बोलती है कि भाई आपने बनाया, बना करके आप एक काम कीजिए, परियोजना को आप हमें सौंप दीजिए, हम धीरे-धीरे इसका पैसा आपको देना, एक निश्चित राशि देना आपको शुरू कर देंगे। हर छः-छः महीना में जनरली सरकार भुगतान करती है और जब परियोजना का निर्माण पूरा हो जाता है तो सरकार बोली हम इसका पेमेंट धीरे-धीरे आपको कर देते हैं। दूसरा टॉल मॉडल में जबकि सरकार बोलती है कि भाई आप परियोजना को बनाइए और इस पर शुल्क लगा करके आप इसको, आ, शुल्क लगा करके तब तक शुल्क इसका जो भी हमारा एक अनुबंध हुआ है आपका समय का, आप शुल्क लगाइए, इसका प्रॉफिट भी लीजिए और बाद में वो परियोजना हमें, आ, अंतरण यानी हमें ट्रांसफर कर दीजिए। जबकि एलडीओ लीज डेवलप ऑपरेट में क्या होता है, ये पहले से मान लीजिए कोई परियोजना ऑलरेडी चल रही है, मान लीजिए कोई सड़क पहले से बना हुआ है, उसके रिकंस्ट्रक्शन पुनरुद्धार के लिए सरकार क्या करती है, उसको लीज में दे देती है ताकि आप इसको डेवलप करो और फिर इसका परिचालन भी आप देखते रहो और आ, इस पर आप चाहो तो टॉल भी लगा सकते हो, नहीं तो आप सरकार को सौंप दो। आ, जो भी आ, सरकार लीज में जब आपको हम दे रहे हैं तो उस लीज में आप क्या कर, अब लीज में जब तक आपके पास है तब तक आप टॉल लगा करके आप उससे शुल्क लगा करके आप अपना प्रॉफिट वसूल लो, ठीक है। तो ये सरकार के कुछ मॉडल हैं। अब हुआ क्या कि सरकार ने देखा कि एक एक नया मॉडल लेकर आई जहां पर निजी कंपनियां एक्चुअली इसमें बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं ले रही थी, क्योंकि निजी कंपनियों को आ, बैंकों से ऋण भी नहीं मिल रहा था। बैंक का ऋण तो एनपीए नब्बे दिन में हो जाता है, जबकि कोई भी परियोजना को लंबा समय लगता है आधारभूत संरचना में। तो और निजी कंपनियों के पास भी आ, को क्या चाहिए, तुरंत पैसा चाहिए, तुरंत प्रॉफिट चाहिए। इसको देखते हुए सरकार एक और मॉडल लेकर आई, ईपीसी, इंजीनियरिंग प्रोक्योरमेंट और कंस्ट्रक्शन मॉडल। इसमें क्या बोला सरकार ने कि भाई आप परियोजना का केवल निर्माण करिए, कंस्ट्रक्शन कीजिए और जो भी उसको उसमें जो पैसा लगेगा और पैसा लगने का जो भी उस पर पैसा लगेगा वो सारा पैसा सरकार देगी, ठीक है। उसके वित्त पोषण, उसके फाइनेंसिंग का काम सारा सरकार करेगी। जबकि आप निर्माण कीजिए प्रोजेक्ट का और साथ में उसका कंस्ट्रक्शन वाला काम आप उसको पूरा कीजिए, ये काम आपको निजी कंपनियों को सौंप दिया। अब ईपीसी मॉडल भी बहुत फेमस नहीं हो पाया क्योंकि सरकार के पास इतना पैसा है ही कहां कि सरकार प्रोजेक्ट पर लगा सके। तब अब नया मॉडल सरकार लेकर आई है जिसको कहा गया हाइब्रिड एन्युटी मॉडल। और अब National Highway Authority of India ज्यादा से ज्यादा अपने हाईवेज का निर्माण यही हाइब्रिड एन्युटी मॉडल पर ही करेंगे। अब हाइब्रिड हाइब्रिड एन्युटी मॉडल है क्या, जरा इसको देखिए। तो हाइब्रिड एन्युटी मॉडल में क्या है, EPC engineering procurement construction model को मिला लिया गया और बीओटी मॉडल को मिलाया गया है, लेकिन बीओटी मॉडल में कौन सा मॉडल लिया गया, टॉल को नहीं लिया गया बल्कि एन्युटी मॉडल को लिया गया। यानी बीओटी, एन्युटी और ईपीसी दोनों को मिलाकर के सरकार ने एक नया मॉडल बनाया जिसको हाइब्रिड। ये याद रखिएगा कि इसमें बीओटी, एन्युटी को मिलाया गया और साथ में ईपीसी को मिलाकर हाइब्रिड एन्युटी मॉडल बनाया गया। यानी हाइब्रिड एन्युटी मॉडल है क्या?
राजमार्ग निर्माण में निजी क्षेत्र की भागीदारी के लिए वर्तमान में सरकार तीन अलग अलग मॉडल अपनाती है, पीपीपी एन्युटी, पीपीपी टॉल और ईपीसी। ये तीनों आप लोग समझ चुके हैं। अब हाइब्रिड एन्युटी मॉडल क्या है? बीओटी बॉट जो है, यानी पीपीपी एन्युटी बॉट का एन्युटी मॉडल और ईपीसी, ये दोनों का जो सम्मिश्रण है या मिश्रण है वो हाइब्रिड एन्युटी मॉडल है। हाइब्रिड एन्युटी मॉडल में क्या बोलती है सरकार? भुगतान की कुछ राशि एक निश्चित अवधि में, यानी सरकार बोलती है कि भाई हम 40% तुमको हम दे देते हैं, परियोजना का जो है 40% ये हम तुमको हर साल एक फिक्स्ड अमाउंट, जैसे हर साल कितना हो जाएगा, पांच साल अगर देना है सरकार को तो हर साल 8% इस परियोजना का जो भी है आ, सरकार देना शुरू करेगी। तो सरकार बोलती है हम एक फिक्स्ड अमाउंट आपको पांच साल तक देते रहेंगे, ठीक है, और फिर जब आपका निर्माण हो जाएगा तो उसके प्रदर्शन के आधार पर, प्रदर्शन के आधार पर हम उसका शेष राशि का भुगतान आपको एन्युटी आधार पर, यानी यहां तो पहला जो पांच साल है वो निश्चित होगा, वो फिक्स्ड होगा, ठीक है, और उसके बाद जब परियोजना खत्म हो जाएगा, जब हम आपको पैसा देंगे तो वो आपका वेरिएबल भी हो सकता है, परिवर्तन भी होगा उसमें, क्योंकि वो एन्युटी मॉडल से दिया जाएगा। यानी इसके तहत शहर सरकार डिजाइन के अनुसार पहले पांच वर्षों में परियोजना लागत का 40% निश्चित भुगतान करेगी, निश्चित रूप में, जो कि पांच बराबर बराबर किस्तों में वार्षिक आधार पर किया जाएगा। शेष 60% भुगतान परियोजना पूरी होने के बाद परिवर्तनीय वार्षिक राशि के रूप में किया जाएगा, जो डेवलपर के प्रदर्शन के आधार पर तय होगा। और यहां टोल संग्रहण करने का काम कौन करेगा? निजी कंपनी नहीं, कौन करेगा? सरकार करेगी, क्योंकि सरकार ने तो पूरा पैसा एक तरह से दे दिया, ठीक है, निजी कंपनियों को। तो सरकार टोल स-, टो, टोल जो भी सरकार लगाएगी, शुल्क जो भी लगाएगी, वो सरकार द्वारा लगाया और वसूला जाएगा। तो हाइब्रिड एन्युटी मॉडल का प्रश्न है आपके पास। हाल ही में नहाई के पहल से हाइब्रिड एन्युटी मॉडल चर्चा में रहा है। इससे संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, इसका उद्देश्य देश में आधारभूत संरचना से जुड़ी कई परियोजनाएं जो रुकी हुई है उन्हें निजी भागीदारी से जल्द से जल्द पूरा करना है। कथन दो, यह पीपीपी, बीओटी और ईपीसी मॉडल का सम्मिश्रण है। कथन तीन, इसमें परियोजना लागत का 60% भुगतान निजी कंपनी और 40% भुगतान सरकार द्वारा किया जाता है। उपर्युक्त में से कौन सा कथन आपको बताना है? ए केवल तीन, बी एक दो और तीन, सी दो और तीन और डी इनमें से कोई नहीं। क्या बात है, ये हुआ ना मजेदार बात, क्योंकि तीनों स्टेटमेंट आपका सही है और मैंने असत्य पूछा इसीलिए डी। अब आपको लग रहा होगा सर यहां तो बीओटी एन्युटी नहीं लिखा हुआ है। अगर ऐसा एग्जाम में आ गया कि पीपीपी और बीओटी और उसमें ना तो एन्युटी या टॉल की बात कही गई है, तब भी मैं बता रहा हूं आप सही करेंगे, क्योंकि बीओटी में दो आता है एन्युटी और टॉल। अगर UPSC उसका स्पेसिफिक नहीं करता है एन्युटी मॉडल तो फिर आप बीओटी को सही करेंगे। इसीलिए मैंने जानबूझकर ये क्वेश्चन आपको दिया है, ठीक है, ताकि आपके दिमाग में कंफ्यूजन ना रहे एग्जाम में कि सर ने तो बीओटी एन्युटी बताया है, अब बीओटी एन्युटी तो यहां है नहीं, केवल बीओटी पीपीपी बीओटी है, तो क्या ये सही होगा? हाँ बिल्कुल सही होगा, लेकिन यहां पर केवल याद रखिएगा ईपीसी इंजीनियरिंग प्रोक्योरमेंट कंस्ट्रक्शन ही है, ठीक है। इसका हिंदी पता नहीं क्या लिखेगा, आप इंग्लिश में देख लीजिएगा ईपीसी। चलिए तो आज का इंपॉर्टेंट टॉपिक शुरू करते हैं, कमर कस लीजिए।
गैर बैंकिंग वित्तीय संस्थान एनबीएफसी के बारे में। पहले तो जान लीजिए कि एनबीएफसी है क्या। एनबीएफसी जो कंपनी अधिनियम 1956 और जो 2013 कंपनी अधिनियम है, अगर उसके अंतर्गत ये पंजीकृत होते हैं, ये याद रखिएगा, ठीक है। देखिए इसका एनबीएफसी का नियामक जो है वो आरबीआई होता है, ध्यान रखिएगा। लेकिन ये बैंकों से अलग इसलिए होता है एनबीएफसी क्योंकि बैंक जो है वो बैंकिंग अधिनियम 1949 के तहत चलते हैं, ठीक है, वो आ, उसके अंतर्गत आते हैं और उसका नियामक जो है वो आरबीआई होता है बैंकों का भी। लेकिन एनबीएफसी जो है इसका पंजीकरण जो है वो कंपनी अधिनियम 1956 या 2013 के अंतर्गत होता है। और सबसे बड़ी बात है कि एनबीएफसी के कार्य में अगर देखिए तो इनका कार्य क्या है, उधार देना है, विभिन्न प्रकार के शेयर, स्टॉक, बॉन्ड, डिबेंचर, प्रतिभूतियां, पट्टा कारोबार, ठीक है, लीज जो है लीजिंग, फिर किराया खरीद, हायर परचेजिंग के बारे में बात करते हैं, फिर बीमा व्यवसाय, इंश्योरेंस की बात करते हैं, चिट फंड कारोबार में निवेश करना, ये सभी कुछ एनबीएफसी के कार्य में शामिल होता है। और इसका मुख्य व्यवसाय किसी योजना अथवा व्यवस्था के अंतर्गत एक मुश्त रूप से अथवा किस्तों में जमा राशियां प्राप्त करना भी शामिल है, यानी ये जमा भी स्वीकार करती है, लेकिन बैंकों की तरह ये चालू खाता, बचत खाता ये सब जो खोलती नहीं है, ये केवल सावधि जमा फिक्स्ड डिपॉजिट ही स्वीकार करती है, डिमांड डिपॉजिट नहीं। डिमांड डिपॉजिट जैसे बैंक खोलते हैं चालू खाता और बचत खाता में, जिसको जरूरत पड़ने पर आप निकाल सकते हैं, लेकिन एनबीएफसी में जमा किया हुआ पैसा एक निश्चित अवधि के लिए फिक्स होता है, जिसको आप बीच में निकाल भी नहीं सकते हैं। अब एनबीएफसी सरकारी और निजी दोनों प्रकार की प्रतिभूतियों में निवेश कर सकती है, ये याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एनबीएफसी जो है ये एग्जाम में पूछा भी गया UPSC द्वारा आपसे कि एनबीएफसी सरकारी और निजी दोनों ही प्रतिभूतियों में, दोनों ही सिक्योरिटीज में मार्केट में ये निवेश कर सकती है। एनबीएफसी के लिए दो बातें बहुत इंपॉर्टेंट होनी चाहिए। पहला तो वह कंपनी भारत में पंजीकृत हो, रजिस्टर्ड हो, ठीक है, और दूसरा कंपनी के पास न्यूनतम दो करोड़ की पूंजी हो, जिसको अब आरबीआई ने फैसला लिया है कि बढ़ाकर सौ करोड़ तक लाया जाए, ठीक है। लेकिन दो करोड़ की पूंजी अभी भी एनबीएफसी द्वारा स्टार्ट किया जा सकता है, जल्दी आरबीआई इसको सौ करोड़ की पूंजी और उसको लाना ही पड़ेगा दो करोड़ से आगे बढ़ाकर, लेकिन जल्दी आरबीआई इसकी न्यूनतम पूंजी भी हो सकता है सौ करोड़ तक कर दे। एनबीएफसी और बैंक में क्या अंतर है? पहला अंतर, एनबीएफसी मांग जमा स्वीकार नहीं करता है, ये याद रखिएगा, जबकि बैंक मांग जमा स्वीकार करता है। बैंक में आप चालू खाता, करंट अकाउंट, सेविंग अकाउंट ये सब खोल सकते हैं, जहां पर जरूरत पड़ने पर आप पैसा वापस भी निकाल सकते हैं। लेकिन एनबीएफसी में अगर आपने पैसा जमा किया तो अगर वो जो एनबीएफसी जमा स्वीकार करती है वो केवल सावधि जमा, फिक्स्ड डिपॉजिट, जो निश्चित समय के लिए होता है, और यहां किसी प्रकार के चालू खाता, बचत खाता नहीं खोले जाते हैं, करंट अकाउंट, सेविंग अकाउंट नहीं खोले जाते हैं, फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट नहीं खोले जाते हैं।
फिर एनबीएफसी केवल सावधि जमा स्वीकार करता है, सावधि जमा यानी फिक्स्ड डिपॉजिट ही स्वीकार करता है निश्चित समय के लिए, जबकि बैंक मांग और सावधि दोनों ही, यानी करंट अकाउंट सेविंग अकाउंट मांग जमा जिसको आप निकाल सकते हैं जरूरत पड़ने पर, और सावधि जमा फिक्स्ड डिपॉजिट दोनों ही बैंक स्वीकार करता है। एनबीएफसी का पंजीकरण कंपनी अधिनियम के अंतर्गत होता है, जबकि बैंकिंग बैंकिंग अधिनियम 1949 के अंतर्गत कार्य करते हैं, ठीक है। और सबसे बड़ी बात है कि बैंक में एफडीआई की सीमा 74% है, जबकि एनबीएफसी की में एफडीआई की सीमा कितना है, 100% है। याद रखिए एनबीएफसी के लिए सीआरआर की जरूरत नहीं होती है, ठीक है, जबकि बैंक के लिए आपको पता है 4% सीआरआर आरबीआई के पास रखना अनिवार्य होता है। अब ये नहीं कि जमा स्वीकार करने वाली जो एनबीएफसी है उनको सीआरआर रखना पड़ेगा, सीआरआर नहीं, उनको एसएलआर मेंटेन करना पड़ता है। एनबीएफसी जो जमा स्वीकार करने वाली, देखिए आ गया, उनको 15% एसएलआर रखना पड़ता है अनिवार्य रूप से, जबकि बैंक को 19% एसएलआर अपने पास में रखना पड़ता है। स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो जो बैंक अपने पास में आ, सोना या करेंसी, रुपया या सरकारी प्रतिभूति, तीनों में से किसी रूप में रखता है। जनरली सरकारी प्रतिभूति में ज्यादा रखा जाता है क्योंकि बैंक को इसमें ब्याज भी मिलता है। बैंक में जमा माने बैंक, अब डीआईजीसी अगर बात करते हैं, deposit insurance credit guarantee scheme, ये आप देखिएगा जब आप बैंक में एफडी कराएँगे तो बैंक आपको एक लाख रुपए का उसमें बीमा देता है। मान लीजिए आपने पचास लाख रुपए का एफडी कराया और बैंक डूब गया, तो बैंक आपको खाली हाथ नहीं जाने देगा साहब, आपको एक लाख रुपए तो देगा ही देगा। एक करोड़ रुपए आपने बैंक में जमा किया साहब, बैंक डूबा तो डूबा, लेकिन आपका एक करोड़ अब उसमें आपको एक लाख रुपया तो जरूर ही मिलता है, क्योंकि बैंक आप उसमें गारंटी कितना रखता है, उसमें बीमा कितना कराता है, एक लाख रुपया का। और वो एनबीएफसी में तो वो भी सुविधा उपलब्ध नहीं है कि अगर कोई जैसे सहारा में अगर सहारा डूब जाए तो इसका मतलब पूरा पैसा आपका डूब गया, आप उसमें कुछ नहीं कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ कम से कम एक लाख रुपया तो मिल रहा है, ठीक है। और अगर एक लाख से कम जमा करोगे तो एक लाख नहीं मांगोगे कि हमने पचास हजार जमा किया अब एक लाख रुपया दे दीजिए, ऐसा नहीं है। तब पचास हजार रुपया का जो वन थर्ड अमाउंट है वो आपको मिलेगा, ठीक है, उसका वन थर्ड पचास हजार का तो आपको वापस मिलेगा। केवल ये एक लाख से नीचे में ही है लागू। अब ये वो कंपनियाँ हैं जो एनबीएफसी में पंजीकरण से जिनको छूट दी गई है। कौन-कौन सी है देखिए, हाउसिंग फाइनेंस कंपनी, इसका नियामक कौन होता है? राष्ट्रीय आवास बैंक, नेशनल हाउसिंग बैंक, याद है आपको जल्दी से, 1988 स्थापना, मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली, वेरी गुड। और ये कौन सा इंडेक्स जारी करता है? आवासीय सूचकांक, रेसिडेक्स इंडेक्स, बहुत बढ़िया, चलिए याद है आपको। इंश्योरेंस कंपनी इरडा, इरडा का मुख्यालय हैदराबाद, याद रखिएगा। Insurance regulatory development authority, stock banking company SEBI, security exchange board of India जिसकी स्थापना 1988 और उन्नीस में इसको एक वैधानिक वैधानिक संस्था बनाया गया। फिर मर्चेंट बैंकिंग, इसका भी नियामक कौन होता है? सेबी। वेंचर कैपिटल, ये सब संस्थाओं, इसका भी नियामक कौन है? सेबी ही होता है। निधि कंपनी, ये मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर के अंतर्गत आता है। और चिट फंड कंपनियाँ, ये एक संबंधित राज्य सरकार, जैसे शारदा चिट फंड का घोटाला देखिए, वहाँ की बंगाल की जो हुआ था घोटाला, तो बंगाल की राज्य सरकार जो थी उसने ही इसके नियम के अंतर्गत जो फैसला लिया या जो उसके अंतर्गत जो कदम उठाए, कड़े कदम उठाए। अब एनबीएफसी में एक बड़ा विवाद अभी क्यों ये न्यूज़ में आ गया, क्योंकि कई सारे इंफॉर्मेशन अभी करंट में न्यूज़ में एनबीएफसी बहुत ज़्यादा रहा। अगर आप बात करें I L and F S का विवाद, या आप लोगों ने अच्छे से पढ़ा भी है न्यूज़ में, क्या है I L and F S का विवाद? I L and F S को पहले समझिए, एक प्रकार की infrastructure leasing and financial service limited, इसका फुल फॉर्म अगर बोलेंगे infrastructure leasing and financial service limited. यह आधारभूत, यह एक कंपनी है जो आधारभूत संरचना में आ, आप समझिए कि निर्माण कार्यों में जो फाइनेंस की सुविधा होती है तो ये लोन देने का काम करता है, ऋण देने का काम करता है, वित्त उपलब्ध कराता है। और देश की सबसे बड़ी अगर देखा जाए इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंस कंपनी के रूप में, आधारभूत संरचना निगम के रूप में, वित्तीय वित्तीय निगम के रूप में ये बहुत फेमस है। और इसने बहुत बड़े-बड़े प्रोजेक्ट पर अपना धन का निवेश भी किया है या उसके लिए लोन भी दिया है। और इसकी स्थापना 1987 में, ठीक है, 1987 इसकी स्थापना याद रखिएगा। सबसे बड़ी बात है, इस कंपनी का सबसे बड़ा शेयर धारक कौन है? एलआईसी, जिसका 25% के लगभग शेयर है। और दूसरा है अबू धाबी की कंपनी ऑरिक्स है, जिसका 23% कम से कम उसका शेयर धारक, सेकंड बड़ा शेयर होल्डर जो है वो ऑरिक्स है। किसका? I L and F S का। अब I L and F S में विवाद क्या हुआ भैया? सबसे बड़ा बात है कि जो सिडबी का साढ़े चार सौ करोड़ का लोन था वो चुका नहीं पाई। हुआ क्या था I L and F S का विवाद थोड़ा समझिएगा। एक्चुअली ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंस कंपनियां, जो लीजिंग कंपनियां होती है, मान लीजिए ये ए है, ए कंपनी है, आ, ठीक है, अब ये बी को उधार दे रही है, ठीक है, तो ए भी तो कहीं ना कहीं से पैसा ले रही है उधार, मार्केट से उधार लेकर के, मान लीजिए मार्केट, मार्केट से पैसा लेकर के, इसके पास भैया पैसा उगाने वाला कोई पेड़ तो नहीं है कि वहाँ से तोड़ तोड़ कर आपको दे रही हो, ठीक है ना, तो वैसा कोई आलू डालो और सोना निकले ऐसा कोई मशीन है इसके पास। तो ये मार्केट से पैसा ली। अब मार्केट से पैसा जो लेती है ये लेती है शॉर्ट टर्म उधारी लेती है, ठीक है, और ये जो उधार देती है ये लॉन्ग टर्म के लिए, क्योंकि जब तक प्रोजेक्ट पूरा नहीं होता है लंबे समय के उधारी देती है। अब जब 20 का पेमेंट करेगा ए को, तभी तो ए मार्केट में चुकाएगी पैसा, या बैंक मार्केट ले लो या बैंक ले लो, ठीक है, तभी तो ए जो है वो कहाँ जाकर के चुकाएगा, मार्केट में चुकाएगा। अब बी का पेमेंट आने में लग गया 10 साल, ठीक है, और इसका पेमेंट इसको करना है 2 साल में, तो अब क्या हुआ, अब बी का पेमेंट तो अभी आया ही नहीं, तब तक लो ए को पेमेंट करना है बैंक में। तो हुआ क्या, यही इसी कारण से सिडबी का साढ़े चार सौ करोड़ का ये जो लोन था ये चुका नहीं पाई, जिससे ये डिफॉल्टर में आ गई। और इतनी बड़ी फाइनेंस कंपनी, इतनी बड़ी इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंस कंपनी जो कि जिसको एक एनबीएफसी के रूप में माना जाता है, ये एक एनबीएफसी है। अगर वो बर्बाद हो तो अमेरिका का जैसे संकट गहराया था 2008 में, हमारे देश में भी गहराया जाता। इसीलिए सरकार ने तुरंत 2018 में इसका कदम, माने इसके लिए कदम उठाई और सरकार तुरंत हरकत में आकर के इसके प्रबंधन को, पूरे मैनेजमेंट को ही उदय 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 कोटक जैसे जो है कॉर्पोरेट आप लोगों ने पढ़ा होगा कि उदय कोटक जैसे लोगों को इसमें अपॉइंट किया गया। ठीक है? और कॉर्पोरेट गवर्नेंस के लिए माने जाते हैं उदय कोटक कमेटी। तो कई लोगों को, अच्छे लोगों को इसमें अपॉइंट किया गया और सरकार ने देखा जाए तो उसका पूरा प्रबंधन अपने हाथ में ले लिया ताकि इसको बर्बाद होने से बचाया जा सके। अब एक और बड़ा न्यूज़ आया और वो न्यूज़ क्या था? वो न्यूज़ था कि जो आईडीएफसी बैंक, याद कीजिए दो बैंकों को 2015 में, याद कीजिए, बंधन बैंक और आईडीएफसी, जो पहले एनबीएफसी थी और बंधन पहले बंधन फाइनेंशियल सर्विस था, जिसको बंधन बैंक बनाया गया, यूनिवर्सल बैंक बनाया गया। दो बैंकों को यूनिवर्सल बैंक का लाइसेंस दिया गया आरबीआई द्वारा 2015 में। उसमें से एक आईडीएफसी बैंक, आईडीएफसी एनबीएफसी था, ठीक है। ये इंफ्रास्ट्रक्चर में इसकी स्थापना 1999 में, 1999 में राजीव बी लाल द्वारा स्थापित हुआ था आईडीएफसी, एक एनबीएफसी के रूप में, और ये इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में लोन देता था, ठीक है, और उधारी देने का काम करता था। जबकि बंधन बैंक, बंधन फाइनेंशियल सर्विस, इसका जो एक तरह से पूरा कार्यक्षेत्र माने पश्चिम बंगाल माना जाता है, इसीलिए इसका देखिए मुख्यालय भी कोलकाता में ही है बंधन बैंक का। तो इन दोनों को जब बंधन माने यूनिवर्सल बैंक का लाइसेंस दिया गया, यानी अब ये बैंक के सारे कार्य कर सकते हैं, क्योंकि इनका जो पूंजी है वो 500 करोड़ से ज़्यादा, और यूनिवर्सल बैंक के लिए चाहिए भी कि इसका जो पूंजी होना चाहिए वो 500 करोड़ से ऊपर होना चाहिए। अब आईडीएफसी का जब बैंक बना दिया गया 2015 में, तो हुआ क्या, 2018 में एक और घटना घटी आईडीएफसी के साथ। क्या घटना घटी? आईडीएफसी जो बैंक था इसका कैपिटल फर्स्ट कंपनी, अब देखिए पहले आईडीएफसी एनबीएफसी था, लेकिन अब वो आईडीएफसी बैंक बन गया, यूनिवर्सल बैंक। अब एक कैपिटल फर्स्ट कंपनी जिसकी स्थापना 2012 में वी वैद्यनाथ द्वारा किया गया था और जिसका मुख्यालय कहाँ है, मुंबई। मैं फिर से बोल रहा हूं, कैपिटल फर्स्ट कंपनी जिसकी स्थापना वी वैद्यनाथ द्वारा 2012 में किया गया और जिसका मुख्यालय मुंबई में है, जो एक एनबीएफसी था, उसका मर्जिंग, उसका विलय आईडीएफसी बैंक में कर दिया गया। और अब आईडीएफसी का नया नाम क्या है, आईडीएफसी फर्स्ट बैंक, और वी वैद्यनाथ उसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं, ठीक है। तो एक आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का भी जो न्यूज था उसको भी हम लोगों ने समझ लिया। अब एनबीएफसी को अगर और बैंक को अगर बैंकिंग लोकपाल स्कीम से जोड़ करना पड़े तो क्या पड़े, ठीक है। और बैंकिंग लोकपाल इंपॉर्टेंट भी आपके एग्जाम के लिए। अच्छा, बैंकिंग लोकपाल से पहले मैं एक बात आप लोगों को और बता दूं कि एक व्हाइट लेबल एटीएम भी मार्केट में बहुत न्यूज में है, ये भी याद रखिए। White label ATM, WLA। White label ATM क्या होता है? अगर कोई एटीएम, एटीएम तो आप जानते हैं जहां से आप पैसा निकालते हैं, ठीक है, पैसे ही निकालने वाला ज्यादा काम करते हैं। तो एटीएम, जिस एटीएम का संचालन एनबीएफसी या निजी कंपनियों द्वारा किया जाता है उसको हम लोग कहते हैं व्हाइट लेबल एटीएम। और भारत में पहला व्हाइट लेबल एटीएम 2015 में इंडी कैश, आपको याद होगा नाम क्या है, इंडी कैश, है ना।
इंडी कैश टाटा कम्युनिकेशन द्वारा लगाया गया। अब तो बहुत सारे रिलायंस ने भी अपना लगा दिया है, तो कई कंपनियों ने अपना, मुथूट फाइनेंस का भी है, तो कई कंपनियों का अपना वाइट लेबल एटीएम है। लेकिन वाइट लेबल एटीएम का कंसेप्ट आप समझ लीजिए, और वाइट लेबल एटीएम में 100% एफडीआई और वो भी स्वचालित ऑटोमेटिक रूट से है, जिसमें सरकार के परमिशन की आवश्यकता नहीं है, ये याद रखिएगा। अब बैंकिंग लोकपाल स्कीम क्या है, और ये बहुत अभी आप ऑल इंडिया रेडियो अगर सुन रहे होंगे तो रेडियो में बहुत ज़्यादा प्रचार हो रहा है इसके बैंकिंग लोकपाल स्कीम के लिए कि अगर आपको कोई भी शिकायत है तो आप बैंकिंग लोकपाल बैंक ऑम्बुड्समैन में जाइए और वहां जाकर अपनी शिकायत कीजिए, दर्ज कीजिए, बैंकों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। ये बैंक ऑम्बुड्समैन स्कीम है क्या, क्यों? क्योंकि ये 2 जून के लिए इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो आइए चलिए पढ़ते हैं हम लोग बैंकिंग लोकपाल स्कीम को समझते हैं। बैंकिंग लोकपाल स्कीम 2006, क्यों 2006? क्योंकि इसकी शुरुआत उन्नीस सौ पंचानवे में हुई, लेकिन 2002 में इसका संशोधन किया गया और वर्तमान में यह scheme banking Lokpal bank ombudsman scheme 2006 के अंतर्गत चलाई जा रही है, संचालित हो रही है। फिर से बोल रहा हूं, स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे, 2002 में इसका संशोधन हुआ, लेकिन बैंकिंग लोकपाल स्कीम 2006 के अंतर्गत यह संचालित की जा रही है। अब सबसे इंपॉर्टेंट क्या बात है, इसमें ग्राहक बैंकिंग सेवाओं से जुड़ी समस्याओं के समाधान के लिए बैंकों के खिलाफ क्या कर सकता है, शिकायत दर्ज कर सकते हैं। अब 2017 में आरबीआई ने बैंकिंग लोकपाल स्कीम 2006 को और विस्तृत कर दिया। क्या किया, इसके माध्यम से पहली बार बैंक को तृतीय पक्ष उत्पाद, थर्ड पार्टी प्रोडक्ट क्या होता है, ये थर्ड पार्टी प्रोडक्ट जैसे म्यूचुअल फंड, बीमा, इंश्योरेंस। एक्चुअली बैंक का जो कोर प्रोडक्ट होता है वो बैंक का कोर प्रोडक्ट माना जाता है। बैंकों में फिक्स्ड डिपॉजिट और लोन जो बैंक देते हैं, लेकिन जो म्यूचुअल फंड, बीमा, आप जाइए बैंक के पास में, आजकल बैंकों के पास अगर आपके अकाउंट में मान लीजिए 4-5 लाख रुपया रखा हुआ है, बैंक मैनेजर देखेगा आपको और देखेगा अरे भैया 4-5 लाख रुपया इसके अकाउंट में है, तो अगर मान लीजिए पहले वो ना देखा हो आपके अकाउंट को तो आपसे पानी तक ना पूछेगा। और जैसे ही देखा, अरे साहब, प्राइवेट बैंक में ज़्यादातर अगर आप बाहर बैठे, अरे साहब आप बैठे क्यों, आइए ना, आइए अंदर बैठकर कुछ चाय पानी पीजिए, और सर कैसे हैं, घर में सब ठीक तो है, वो चाय पानी का भी पैसा आपसे वसूलता है, आपको बता दे रहा हूं मैं अच्छे से। और फिर तो जो आपको माने क्या बोला जाए आपसे, माने आपको बेवकूफ़ बना रहा, बनाता है अपने प्रोडक्ट बेच करके। ज़्यादातर बैंकों में आजकल इसको लेकर कई तरह की शिकायतें भी हैं कि बैंक अपने टारगेट को पूरा करने के लिए, क्योंकि बैंकों का एनपीए इतना बढ़ गया है, बैंकों का लागत इतना बढ़ गया है कि बैंक को अब बैंकों के लिए ये प्रोडक्ट बेचना, बीमा, म्यूचुअल फंड बेचना उनकी मजबूरी बन गई है, क्योंकि अपने ओवरहेड एक्सपेंडिचर को कहाँ से पूरा करें, ये तो समझ लीजिए उनके बेचारों की मजबूरी है, उनकी नौकरी चली कैसे, तो उनके भी जरा दर्द को समझिए आप, ठीक है ना। और लेकिन वो आपके दर्द को कितना समझते हैं ये मुझे पता नहीं है। तो बैंक बीमा पॉलिसी, म्यूचुअल फंड स्कीम जो है ये थर्ड पार्टी प्रोजेक्ट प्रोडक्ट के रूप में, तृतीय पक्ष उत्पाद के रूप में। अगर इसको कोई भी बैंक मैनेजर, कोई भी बैंक का एम्प्लॉय गलत तरीके से आपको बेचता है तो वो जवाबदेह बनाया गया है, जो पहले नहीं था, लेकिन अब बैंक ऑम्बुड्समैन में उसको छोड़ा नहीं जाएगा, बख्शा नहीं जाएगा। अगर आपके साथ ऐसा होता है जरूर जाइए, लोगों के साथ होता है तो उनको अवेयर कीजिए। फिर मोबाइल और डिजिटल बैंकिंग सेवाओं में अगर समस्या आती है तो भी ग्राहक बैंक के खिलाफ शिकायत दर्ज कर सकते हैं, अगर मोबाइल बैंकिंग में भी कोई दिक्कत आ रहा है आपके साथ। फिर अब सबसे बड़ी बात है, इसमें जो मुआवजा आपको दिलाया जाता है, आपको इसमें आपको पारितोष दिखा दिलाया जाता है, जो अगर आप बैंक की गलती हो, बैंक अपना कोई ऐसा प्रोडक्ट बेच दिया हो जो गलत तरीके से बेचा गया, गलत तरीके से बताकर बेचा गया, तो अब वो पहले 10 लाख रुपया तक आपको जो मिलता था वो 10 लाख की सीमा को भी बढ़ाकर 20 लाख रुपया कर दिया गया है। याद रखिए कितना, 20 लाख रुपया। और तो और ईमेल और पोस्ट के माध्यम से अब आपको जाने की जरूरत नहीं है, आप अपनी शिकायत दर्ज कर सकते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात है, पहले आपको शिकायत निवारण विभाग में संपर्क करना होगा। अगर 30 दिन के भीतर उनकी तरफ से कोई जवाब नहीं आता या उनके जवाब से आप संतुष्ट नहीं होते, तभी आप लोकपाल में जाकर अपनी शिकायत, बैंकिंग ऑम्बुड्समैन में जाकर अपनी शिकायत करते हैं। इसके लिए एक और इंपॉर्टेंट करंट में क्या आ गया कि गैर बैंकिंग एनबीएफसी को भी अब लोकपाल अधिनियम के अंतर्गत, लोकपाल स्कीम के अंतर्गत अब शामिल किया गया। लोकपाल स्कीम में एनबीएफसी को, यही तो न्यूज है। क्या न्यूज है? 23 फरवरी 2018 को आरबीआई अधिनियम 1934 की धारा 45 आईए के तहत आरबीआई के साथ पंजीकृत जितने भी एनबीएफसी है उनके विरुद्ध शिकायतों के निवारण के लिए, उनके कंप्लेन के अगेंस्ट में अब उनको, उनको भी बैंक ऑम्बुड्समैन स्कीम में शामिल किया गया है। यानी यह योजना जो जमा स्वीकार करने वाली, जो जमा राशि जो स्वीकार कर रही है, जो डिपॉजिट एक्सेप्ट करने वाली गैर गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियां हैं, जो एनबीएफसी है, उनको इसके दायरे में लाया गया है कि जितने भी जमा स्वीकार करने वाली कंपनियां हैं, एनबीएफसी है, जो जमा, और कौन सा जमा, मांग जमा की सावधि जमा, वेरी गुड, सावधि जमा, उनको एनबीएफसी के दायरे में लाया गया है। जो एनबीएफसी है उनको बैंक ऑम्बुड्समैन स्कीम के दायरे में अब ला दिया गया है। ठीक है, और इसमें क्या होगा, एनबीएफसी लोकपाल आरबीआई द्वारा नियुक्त एक वरिष्ठ अधिकारी होता है जो सेवा में कमी के लिए एनबीएफसी के विरुद्ध ग्राहकों के शिकायतों का निवारण करता है। अब अभी माने मैं इसमें एक और करंट जोड़ रहा हूं, अभी अप्रैल 2019 का करंट आपको जोड़ रहा हूं, क्या कि अब इसमें केवल माने जमा स्वीकार करने वाली कंपनियाँ एनबीएफसी नहीं, बल्कि गैर जमा स्वीकार करने वाली कंपनियाँ जिनका एसेट साइज 100 करोड़ या उससे ऊपर है, उनको भी एनबीएफसी में शामिल कर दिया गया। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, जो गैर जमा स्वीकार करने वाली एनबीएफसी है जिनका एसेट साइज, संपत्ति साइज जिनका 100 करोड़ या उससे अधिक है, उनको भी आ, कहां बैंक ऑम्बुड्समैन स्कीम यानी बैंकिंग लोकपाल स्कीम में शामिल कर दिया गया है। यह योजना एनबीएफसी द्वारा सेवाओं में कमी से संबंधित निःशुल्क, याद रखिएगा इस पर कोई आपको शुल्क नहीं देना होगा, और त्वरित शिकायत निवारण तंत्र प्रदान करती है। यह योजना एक अपीली तंत्र भी प्रदान करती है जिसके तहत शिकायतकर्ता एनबीएफसी के पास अपीली प्राधिकरण के समक्ष लोकपाल के निर्णय के खिलाफ अपील करने का एक विकल्प भी होता है। बैंक ऑम्बुड्समैन में जो भी आ, आ, उन जो फैसला लिया गया है वह अगर उससे शिकायतकर्ता अगर सेटिस्फाई नहीं होता, संतुष्ट नहीं होता है, तो वह अपीलीय प्राधिकरण के समक्ष भी आ, अपील कर सकता है, उसके पास विकल्प होगा। और इसका जो लोकपाल कार्यालय बनाया गया चेन्नई, कोलकाता, मुंबई और नई दिल्ली, ये तो चार मेट्रो आपको पता ही है, उन चारों में, चारों मेट्रो में इसको स्थापित किया जाएगा। सबसे बड़ी बात है जो आपको याद रखना है एक तो कि आरबीआई ने उन एनबीएफसी के लिए लोकपाल योजना के विस्तार की घोषणा की है जो गैर डिपॉजिट ग्राहकों की संपत्ति का जिनका आकार कितना हो, 100 करोड़ या उससे अधिक है। ये बात तो हम कर लिए थे, लेकिन कुछ लोग, कुछ एनबीएफसी को इसमें छूट दिया गया है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, मैं बता दे रहा हूं, उसको याद कर लीजिए। कौन कौन से एनबीएफसी है जिसको छूट दिया गया है? एक तो इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंस कंपनी, याद कीजिए, फिर से बोलना है इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंस कंपनी, फिर से इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंस कंपनी, दूसरा कोर इन्वेस्टमेंट कंपनी सीआईसी, फिर से बोलिए कोर इन्वेस्टमेंट, ये आ रहा है इसीलिए बोलना है, core investment company, very good. Infrastructure debt fund non banking NBFC company और लिक्विडेशन के अंतर्गत ये जो तीन कंपनियाँ हैं इनको क्या किया गया है, एक तरह से एनबीएफसी के दायरे से बाहर किया गया है। Infrastructure finance, infrastructure debt fund और कोर इन्वेस्टमेंट कंपनी और लिक्विडेशन के अंतर्गत जो है वो कंपनियों को, वो एनबीएफसी को इस योजना के, इस स्कीम के दायरे से बाहर रखा गया। फिर से infrastructure finance, core investment company, infrastructure debt fund, NBFC. अब एक और इंपॉर्टेंट करंट न्यूज है कि एनबीएफसी में एक नई श्रेणी सरकार लेकर आई है। हाल ही में आरबीआई ने एनबीएफसी की तीन श्रेणियों को मिला करके, अब यह बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो तीन श्रेणियाँ कौन-कौन है। एक एसेट फाइनेंस कंपनी, याद रखिए एसेट फाइनेंस कंपनी, दूसरा ऋणदाता कंपनी, फिर से बोलिए ऋणदाता कंपनी और निवेशक कंपनी। पहला फिर से एसेट फाइनेंस कंपनी, ऋणदाता कंपनी और निवेश कंपनी।
इन तीनों को मिलाकर गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों की निवेश और क्रेडिट कंपनी एक नया बनाया गया। एनबीएफसी की निवेश और क्रेडिट कंपनी का एक नया श्रेणी बनाया गया, एक नया क्लासिफिकेशन इनको दे दिया गया। गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनी एनबीएफसी की निवेश, इन्वेस्टमेंट एंड क्रेडिट कंपनी। एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक है पी टू पी लेंडिंग, जो बहुत न्यूज में रहा है। अब ये पी टू पी है क्या, जरा इसको समझिए। पी टू पी एक क्राउड फंडिंग का तरीका है। क्राउड फंडिंग को आप समझिए ऐसे कि अगर बाजार से माने बहुत बड़ा धन नहीं, थोड़ा धन जुटाना है और आप जब थोड़ा सा धन बहुत माने एक मास ऑफ पब्लिक, बड़ी पब्लिक से जुटाते हैं, माने बहुत सारे लोगों से थोड़ा सा धन जुटाते हैं, तो इसको क्राउड फंडिंग कहा जाता है। ठीक है, तो ये क्राउड फंडिंग का तरीका है, याद रखिएगा। और इसका इस्तेमाल कर्ज लेने के लिए किया जाता है। इसका इस्तेमाल किसके लिए किया जाता है? कर्ज लेने के लिए किया जाता है। यहां एक व्यक्ति दूसरे से लोन लेता है, यानी जिस व्यक्ति को कर्ज की जरूरत होती है वे उन लोगों से लोन लेते हैं जो कर्ज देकर उस रकम पर ब्याज कमाना चाहते हैं। ठीक है, आप कैसे इसको समझेंगे? आप ऐसे समझिए, मान लीजिए ए, ए को लोन चाहिए, बी के पास पैसा है, लेकिन बी देखता है कि भाई बैंक में अगर हम जमा करेंगे तो बैंक हमको केवल छह से सात परसेंट का ब्याज देता है। अब बी चाहता है कि मुझे कुछ ऐसा मिले जहां मैं ज्यादा ब्याज कमा सकूं। अब बी बैंक में पैसा रखना नहीं चाहता है, ठीक है, तो अब बी ऐसे लोगों को उधार देना चाहता है जिसको जरूरत है और साथ में उससे ब्याज ज्यादा लेना चाहता है। लेकिन बी जानता है कि कहीं मेरा पैसा डूब भी सकता है, क्योंकि इसमें जरूरी नहीं कि कोलेट्रल या इसमें जरूरी नहीं है कि आप कोई गारंटी रखें, इसमें ऐसा कोई जरूरी नहीं है, आप बिना गारंटी के भी इसमें लोन, ज़्यादातर बिना गारंटी का ही इसमें लोन दिया जाता है। तब, तब क्या करेगा बी, कहाँ से खोजे ऐसे लोगों को? तो इसके लिए सबसे बड़ा काम करता है, ये देखिए, ये आ गया पी टू पी, यानी पी टू पी एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जो कौन, ऋणी यानी बोरोवर और ऋणदाता यानी लेंडर, यानी बोरोवर लेंड बोरोवर और लेंडर दोनों को, ऋणदाता और ऋणी को आपस में जोड़ने का काम करता है और जिसके माध्यम से ऋणदाता ऋणी को लोन देता है। यानी यहां पी टू पी लेंडिंग जो होता है, यहां दोनों ही ऋणदाता और ऋणी दोनों ही अपना पंजीकरण करते हैं। पी टू पी इसका केवाईसी करवाता है ऋणी का, और उसके बाद जब वो देखता है कि ये बढ़िया बंदा है, ये बंदा लोन को डुबो नहीं सकता है, तब भी उस आधार पर पी टू पी लेंडिंग में जो भी जो भी इंफॉर्मेशन दिया जाता है, सूचना दिया जाता है, उस आधार पर बी ए को लोन दे देता है। यही पी टू पी है जो आपको समझना है। यानी एक तरह से देखा जाए ए वो व्यक्ति है, अब ए यहां कौन है? ए वो व्यक्ति जिसको बैंकों से ऋण आसानी से नहीं मिलता है, ठीक है। ये छोटे-छोटे वो व्यक्ति होते हैं, छोटे छोटे का व्यक्ति का मतलब वो कमजोर और गरीब व्यक्ति होते हैं जिनको बैंक आसानी से ऋण नहीं देता है, क्योंकि बैंक को तो भैया गारंटी चाहिए हर जगह, तो कोलेट्रल चाहिए। तो ऐसे लोग जो बैंकों से आसानी से ऋण नहीं पा सकते वे पी टू पी द्वारा बड़ी आसानी से उधार ले, ले, ले सकते हैं। और पी टू पी लेंडिंग को अभी हाल ही में आरबीआई ने एनबीएफसी का दर्जा दिया है, ठीक है। अब पी टू पी में कुछ बातें जानने के लिए है, वो क्या बातें हैं जरा समझते हैं। पहला है कि यह एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, ठीक है, जहां ऋणदाता और ऋणी एक प्लेटफॉर्म पर आपस में जोड़ने का, इन दोनों को जोड़ने का प्रयास करता है, दोनों ही अपना पंजीकरण कराते हैं। इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के द्वारा ऐसे ऋणी को उधार मिल पाता है जिन्हें बैंक आसानी से ऋण नहीं देता है, ठीक है, उनको आसानी से ऋण मिलता है। अब यहां उधार देने वाला किस लिए, क्योंकि ज्यादा ब्याज उसको मिलेगा, इस लालच में या इस इच्छा से वो उधार देता है, ठीक है। अब पी टू पी लेंडिंग में बैंक शामिल नहीं होता है, या याद रखिएगा यहां कोई भी वित्तीय संस्थान, ये पी टू पी लेंडिंग में वित्तीय संस्थान यहां पर शामिल नहीं होते। यहां पर ये पी टू पी लेंडिंग में उधार देने वाला और उधार लेने वाला, इनको जोड़ने का काम जो करता है वो पी टू पी लेंडिंग करता है, ठीक है, या पी टू पी प्लेटफॉर्म करता है। पी टू पी में उधार वाले को आसानी से ऋण जो उन्हीं को मिलता है जो बैंकों से आ, उनको ऋण नहीं मिलता, वही इसमें शामिल होते हैं और उचित ब्याज दर पर उनको ऋण मिल पाता है। जबकि पी टू पी लेंडिंग, उचित ब्याज दर का मतलब ये जान लेना बैंक से तो ज़्यादा होता ही है ये, ठीक है। अब जहां पर कुछ नहीं मिल रहा है बैंकों से, वहां उधार तो मिल जा रहा है। अब पी टू पी लेंडिंग केवल शुल्क के आधार पर काम करता है। अगर उधार लेने वाला भाग जाए तो इसमें पी टू पी लेंडिंग का आप गला दबा, माने आप जाकर के गला नहीं दबा सकते हैं कि भैया हमको पैसा दो, भैया वो गया तो गया, ठीक है। पी टू पी लेंडिंग तो केवल शुल्क लेता है कि भैया हमने अपना सर्विस दिया तो आप हमको शुल्क दो और हम आपको आ, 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 ये सर्विस दे रहे हैं, ठीक है। पी टू पी लेंडिंग जो लेंडिंग है वो आ, या पी टू पी लेंडिंग कभी ऋण चुकाने की कोई गारंटी नहीं देता है, याद रखिएगा। और सबसे बड़ी बात है पी टू पी लेंडिंग के माध्यम से आप 10 लाख से ज़्यादा का ऋण नहीं, माने जो लेंडर है, याद रखिएगा, जो ए है और बी है, ए कौन है यहाँ पर हम लोग माने थे बोरोवर, ए को क्या माना था हमने, ए को हमने ऋणी माना था, ऋणी, और बी को हमने ऋणदाता माना था, माना था ना। तो अब क्या है, यहाँ पर जो ऋणी है, ठीक है, और ऋणदाता है, तो दोनों का लिमिट जान लीजिए। ऋणदाता 10 लाख रुपए से ज्यादा उधार यहां नहीं दे सकता, ठीक है। लेकिन अभी हाल ही में आ, आ, सरकार ने एक परिवर्तन इसमें किया है आरबीआई ने कि अगर कोई एमएसएमई के लिए उधार है तो ये पांच से पांच लाख से 25 लाख तक ये उधार दे सकता है एमएसएमई में, केवल एमएसएमई में, अदरवाइज 10 लाख से ज्यादा उधार नहीं दे सकता। फिर सबसे बड़ी बात है कि जो ऋणी है वो पचास हजार से ज्यादा उधार नहीं ले सकता, वो पचास हजार से ज्यादा उसको उधार नहीं मिल सकता। यानी इसका लिमिट पचास हजार है लेने वाले का, और देने वाले का लिमिट अधिकतम कितना है, दस लाख है।
तो क्या इस यहाँ पर जो व्यक्ति उधार ले रहा है, क्या ये उधार देने का भी काम कर सकता है? बिल्कुल, एक व्यक्ति जो यहाँ उधार लेने वाला है उधार देने वाला भी हो सकता है, यानी the same person can be the borrower and lender both. और सबसे बड़ी बात है यहाँ पर मल्टीपल ऑफ बोरोवर, यानी कई संख्या में बोरोवर हो सकते हैं और कई संख्या में लेंडर भी हो सकते हैं। कैसे, जरा इसको समझना। मान लो यहाँ ए बी सी ये लोग उधार लेने वाले हैं, एक्स वाई जेड ये उधार देने वाले हैं। अब एबीसी को कितना है, यहाँ पर इन लोगों को पचास हजार से ज्यादा मिल नहीं सकता है, तो पचास हजार के लिए हो सकता है इससे दस हजार ले ले, इससे बीस हजार ले ले और इससे तीस हजार ले ले, तो सॉरी ये बीस हजार और इससे बीस हजार और ये दस हजार, तो हो गया इसका पूरा पचास हजार। यानी कई लोगों से एक बार में उधार ले सकता है, ठीक है, लेकिन लिमिट वही पचास हजार का होगा। वहीं दूसरी तरफ देखिए, एक्स जो है उसको कितना देना, दस लाख रुपया, तो दस लाख में हो सकता है कि इसको वो बीस लोगों को उधार दे सकता है, पचास पचास हजार करके। अगर देखा जाए एक व्यक्ति को कितना दे सकता है, पचास हजार, तो ऐसे करते हुए डी ई एफ करके वो बीस लोगों को उधार, वो कितना दे सकता है, बीस लोगों को उधार दे सकता है। कौन, ए एक्स। तो there can be multiple of borrower और there can be multiple of lender, ठीक है, ये दोनों ही मल्टीपल हो सकते हैं, बहुसंख्यक हो सकते हैं, डिपेंड की उधार कैसे चल रहा है यहां पर। तो ये हुआ पी टू पी लेंडिंग के बारे में जानकारी। लेकिन पी टू पी लेंडिंग में ये याद रखिएगा, आरबीआई ने पी टू पी लेंडिंग को अब एनबीएफसी का दर्जा दे दिया और यहां एक ऋणदाता कई ऋणी को एक साथ ऋण दे सकता है और एक ऋणी कई ऋणदाता से उधार ले सकते हैं। यह बात आपको समझ में आ गया। और यह ऋण के लागत को कम करता है क्योंकि बीच में बैंक वैंक तो होता नहीं है, और ऋण प्रक्रिया को आसान और बिना गारंटी के बनाता है। चलिए अगर पी टू पी लेंडिंग समझ गए तो जल्दी से सवाल का उत्तर दीजिए। अब सवाल आपका है, पहला सवाल अगर बात करें एनबीएफसी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन, ये बैंकिंग अधिनियम 1949 के अंतर्गत आते हैं तथा इसका नियामक आरबीआई होता है। कथन दो, ये सरकारी तथा निजी दोनों प्रतिभूतियों में निवेश कर सकते हैं। कथन तीन, जमा स्वीकार करने वाले एनबीएफसी को नगद कोष अनुपात का अनुपालन करना आवश्यक होता है। अब बताइए उपर्युक्त में से कौन सा कथन, ए केवल दो, बी एक और दो, सी एक और तीन, डी केवल एक। कथन दो सही है, ये सरकारी और निजी दोनों प्रतिभूति, तो आंसर केवल दो। अरे क्या बात है, पकड़ लिए। असत्य पूछा है तो क्या होगा, ये दोनों कथन असत्य है, तो आपका आंसर होगा सी एक और तीन। एक और तीन is the correct answer. Very good. प्रश्न दो, हाल ही में आरबीआई ने तीन एनबीएफसी श्रेणी को मिलाकर एक नई श्रेणी एनबीएफसी आईसीसी का निर्माण किया। वे तीन हैं, एसेट मैनेजमेंट कंपनी, क्या बात है, ऋण कंपनी, निवेश कंपनी। अब बताइए एक दो तीन ना, ए, क्या बात है, पकड़े, ये हुआ कि अब पकड़ने लग गए एकदम फटाफट, क्या, क्योंकि याद कर लिए थे ना। तो क्या होगा, एसेट मैनेजमेंट कंपनी नहीं बल्कि एसेट फाइनेंस कंपनी थी। दो और तीन, C is the correct answer. Banking Lokpal scheme 2006 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, अब वे सभी एनबीएफसी जिनका एसेट साइज अधिकतम 100 करोड़ उन्हें इस स्कीम में शामिल किया गया है। कथन दो, बैंकिंग लोकपाल के पास 20 लाख रुपए तक का मुआवजा देने का अधिकार है।
कथन तीन, अब इस स्कीम में तृतीय पक्ष उत्पाद को गलत तरीके से बेचने के लिए जवाबदेह बनाया गया है। उपर्युक्त में से कौन सा कथन सत्य है? बताइए। क्या बात है, पहला कथन अधिकतम यहाँ गलत है क्योंकि 100 करोड़ से ऊपर वालों को अब शामिल किया गया है और ये दोनों सही है, दो और तीन, तो आंसर क्या होगा? बी, दो और तीन। चौथा, पी टू पी लेंडिंग से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, वर्तमान में यह एक एनबीएफसी है जिसका नियमन कंपनी अधिनियम 2013 के तहत एनसीएलटी करता है। कथन दो, इसमें जहाँ ऋणदाता तथा ऋणी दोनों ही बहुसंख्यक हो सकते हैं। कथन तीन, यह एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जो ऋण प्रक्रिया को बिना गारंटी के आसान बनाता है। अब बताइए उपर्युक्त में से कौन सा कथन सत्य है? ए एक दो और तीन, बी दो और तीन, सी एक और तीन, डी केवल तीन। पकड़ लिए, पहला वाला कथन गलत है क्योंकि आरबीआई है और जहाँ ऋणदाता तथा ऋणी दोनों ही बहुसंख्यक, ये भी सही है और तीसरा भी सही है, तो दो और तीन बी, क्योंकि सत्य पूछा है तो दो और तीन दोनों सही है। तो इसी के साथ हमारा ये दसवां अंक समाप्त हुआ। Bye bye, thank you so much, all the best और मिलते हैं अगले अंक में।